Hello guys, welcome back to channel. कल खेला जाएगा IPL 2020 का पांचवा मुकाबला Kolkata Knight Riders और Mumbai Indians के बीच में अबू धाबी के शेख जायद स्टेडियम पे। शाम साढ़े सात बजे से ये मुकाबला खेला जाएगा। दोनों ही टीमों के बीच में पहला मैच 29 अप्रैल 2008 में कोलकाता में खेला गया था, जहां पर Mumbai Indians ने Kolkata Knight Riders को सात विकेट से हराया था। वही दोनों ही टीमों के बीच में आखिरी मैच 28 अप्रैल 2019 को कोलकाता में खेला गया, जहां पर केकेआर ने Mumbai Indians को 34 रन से हरा दिया था। ये दोनों ही टीमों के बीच में अभी तक कुल 25 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से Kolkata Knight Riders ने 6 मैच जीते और Mumbai Indians ने 19 मैच जीतकर अपना वर्चस्व दिखाया है। बात करते हैं दोनों ही टीमों के हाईएस्ट और लोवेस्ट स्कोर की। केकेआर का हाईएस्ट स्कोर है 232 रन पे दो विकेट। ये मैच कोलकाता में खेला गया था, जहां पर कोलकाता ने मुंबई को 34 रन से हरा दिया था। वहीं मुंबई के हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो मुंबई का हाईएस्ट स्कोर है 210 रन पे छह विकेट। ये मैच कोलकाता में खेला गया था, जहां पर Mumbai Indians ने कोलकाता को 102 रन से हराया था। कोलकाता का लोवेस्ट स्कोर है सड़सठ रन पे 10 विकेट। ये मैच मुंबई में खेला गया था, जहां पर मुंबई ने केकेआर को 8 विकेट से हराया था। और मुंबई का लोवेस्ट स्कोर है 108 रन 10 विकेट के नुकसान पर। यह मैच मुंबई में खेला गया था, जहां पर Kolkata Knight Riders ने मुंबई को 32 रन से हरा दिया था। केकेआर दो बार आईपीएल चैंपियनशिप अपने नाम कर चुकी है। गौतम गंभीर के कैप्टनसी के अंडर में 2012 और 2014 में कोलकाता ने आईपीएल की चैंपियनशिप अपने नाम कर दी थी। वहीं मुंबई ने सबसे ज़्यादा चार बार आईपीएल चैंपियनशिप अपने नाम कर चुके हैं। अगर मुंबई के स्टैटिस्टिक्स के बारे में ज़्यादा जानना हो तो हमने एक पहले ही वीडियो बना चुके हैं, तो हमारे चैनल पर जाके वो वीडियो आप देख सकते हो। कोलकाता ने आईपीएल में अभी तक कुल एक सौ बयासी मुकाबले खेले, जिसमें से बयानवे मुकाबले में जीते हैं, तिरासी मुकाबले में उनको हार मिले हैं, तीन मुकाबले टाई रही है, चार मुकाबले में कोई भी रिजल्ट नहीं मिला। और उनका विनिंग परसेंटेज की बात करें तो उनका विनिंग परसेंटेज है 51.68। चलिए अभी बात करते हैं Kolkata Knight Riders के प्रोबेबल Playing XI की। नंबर एक शुभमन गिल, नंबर दो सुनील नारायण, नंबर तीन नीतीश राणा, नंबर चार दिनेश कार्तिक, नंबर पाँच यॉन मॉर्गन, नंबर छः andre Russell, नंबर सात रिंकू सिंह, नंबर आठ पैट कमिंस, नंबर नौ कुलदीप यादव, नंबर दस कमलेश नागरकोटी और नंबर ग्यारह प्रसिद्ध कृष्णा। कोलकाता की टीम में एक नया चेहरा देखने को मिला है, जो कि है कमलेश नागरकोटी। ये अंडर नाइनटीन के प्लेयर है। लास्ट टाइम जो वर्ल्ड कप खेला गया था अंडर नाइनटीन का, उसके हिस्सा रहते हैं और ये काफ़ी तेज़ बॉलर है, बहुत ही तेज़ गति से बॉल फेंकते हैं और बैट्समैनों के लिए मुश्किलें पैदा कर देते हैं। लास्ट ईयर भी केकेआर के टीम का हिस्सा थे, मगर इंजरी की वजह से लास्ट ईयर में खेल नहीं पाए, लेकिन अभी वो पूरे फिट है, तो हो सकता है कि उनको इस टीम में चांस मिले। तो देखना ये इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो अगर उनको चांस मिलता है तो वो कैसा खेलते हैं। केकेआर कल का मैच तीन सीमर्स के साथ खेलने वाली है, जो कि है पैट कमिंस, प्रसिद्ध कृष्णा और कमलेश नागरकोटी। इन तीनों प्लेयर्स में थोड़े चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन तीनों ही पेसर्स के साथ खेलने वाली है।
KKR की तरफ से सबसे खतरनाक बल्लेबाज है तो है वो रसल। आंद्रे रसल का स्ट्राइक रेट डेथ ओवर में 227 से भी ज़्यादा रहता है और काफ़ी तूफानी बल्लेबाजी करती है। ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, आप सभी को पता है लास्ट ईयर में रसल ने किस तरह से तूफानी मचाई थी। लेकिन माइक हसी ने ये डिक्लेयर किया है कि उनका स्ट्राइक रेट और उनके बैटिंग देखते हुए उनका बैटिंग लाइन में प्रमोशन कर दिया जाएगा। KKR की तरफ से ओपनिंग शुभमन गिल और सुनील नारायण करेंगे। सुनील नारायण अगर शुरू के चार पाँच ओवर खेलते हैं तो KKR का स्कोर बोर्ड पचास के ऊपर चल जाता है, ये हमें सभी को पता है। तो इसीलिए सुनील नारायण को जल्दी आउट करना पड़ेगा, नहीं तो वो तूफानी बल्लेबाजी कर सकते हैं शुरू के तीन चार ओवर में। चलिए अभी बात करते हैं Mumbai Indians के प्रोबेबल Playing XI की। Number एक rohit Sharma, नंबर दो क्विंटन डिकॉक, नंबर तीन सूर्य कुमार यादव, नंबर चार सौरभ तिवारी, नंबर पाँच Hardik Pandya, नंबर छः कृणाल पांड्या, नंबर सात कायरन पोलार्ड, नंबर आठ राहुल चहर, नंबर नौ ट्रेंट बोल्ट, नंबर दस नाथन कुल्टर नाइन और नंबर ग्यारह जसप्रीत बुमराह। Mumbai Indians का ये इस सीजन का दूसरा मैच है। पहला मैच उनका चेन्नई के साथ हुआ था, जहां पर चेन्नई सुपर किंग्स ने Mumbai Indians को पाँच विकेट से हरा दिया था। तो देखते हैं कि मुंबई का जीत का खाता खुलता है या फिर हार का सिलसिला जारी रहता है। अगर मुंबई के रिकॉर्ड की बात करें तो मुंबई तो शुरू के तीन चार मुकाबले हारती है, लेकिन देखने में इंटरेस्टिंग रहेगा कि दूसरा वाला मैच जीतती है कि हारती है। मुंबई की बॉलिंग लाइन की बात करें तो उनकी भी बॉलिंग लाइन बहुत खतरनाक है। उनके पास तीन पेसर्स है, Trent Boult, Nathan Coulter Nile और जसप्रीत बुमराह। ये तीनों भी बहुत डेंजरस पेसर है। और स्पिनिंग की बात करें तो उनके पास स्पिनिंग में राहुल चहर है। और मुंबई की बैटिंग लाइन तो बहुत ही डेंजर है। शुरू में उनके पास रोहित शर्मा, डिकॉक, सूर्य कुमार यादव जैसे बैट्समैन है। वही मिडिल ऑर्डर की बैटिंग लाइन की बात करें तो उनके पास हार्ड हिटर है पोलार्ड और हार्दिक पांड्या, जो कि बड़े बड़े शॉट्स, बड़े बड़े हिट्स लगाने में कैपेबल है। ये दोनों ही हिटर की अगर बात करें हार्दिक पांड्या और कायरन पोलार्ड, तो ये दोनों ही स्पिनर के ये दोनों ही स्पिनर के खिलाफ काफ़ी अग्रेसर है। स्पिनर के खिलाफ भी बहुत ही अच्छा खेलते हैं। तो KKR को उनके खिलाफ जब स्पिनर लगाएंगे तो थोड़ा सोच के खेलना पड़ेगा, क्योंकि अगर स्पिनर लगाते तो स्पिनर की कुछ खैर नहीं करते। दोस्तों Mumbai Indians की तरफ से सौरभ तिवारी ने पिछले मैच में काफ़ी अच्छी पारी खेली थी, तो इस मैच में भी उनके ऊपर सबकी नजर रहेंगी, तो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा तो इस मैच में वो कैसा खेलते हैं। बैटिंग की बात करें तो उनकी तो काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं, बड़ी बड़ी हिट लगाने में सक्षम है, लेकिन अभी तक बड़े हिट लगा नहीं पाए थे। पिछले मैच में उन्होंने सिंगल डबल और का थोड़े बहुत फोर्स खेल के अच्छे स्कोर बनाया था, लेकिन इस मैच में देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो अच्छा खेल पाते या नहीं। कृणाल पांड्या को एज ऑलराउंडर लिया गया तो बैटिंग भी करेंगे, साथ साथ बॉलिंग करते। बॉलिंग में वो स्पिनिंग करते हैं तो स्पिन में उनकी बॉलिंग काफ़ी अच्छी है, बॉल डॉट्स कराने में वो काफ़ी सक्षम है और विकेट्स भी अच्छे चटकाती है। उनके बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में भी बड़े हिट्स वो लगा सकते हैं उनके छोटे भाई हार्दिक पांड्या की तरह। वही ये KKR का पहला ही मुकाबला है, तो देखते ही ये मुकाबला KKR जीतती है मुंबई जीतती है। दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएं कि आप कौन सी टीम के सपोर्टर हो, कौन सी टीम के फैन हो और आप कौन सी टीम को जिताना चाहते हो।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। हम इस चैनल पे आईपीएल के रिलेटेड अपडेट्स रोज पोस्ट करते, तो साथ में सब्सक्राइब भी करना मत भूलिए। वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी को थैंक यू।